नमस्ते दोस्तों, instagram के ऊपर जब भी आप किसी कंटेंट या किसी के अकाउंट के ऊपर रिपोर्ट करते हैं तब क्या होता है, एक्चुअली तब instagram की टीम को एक सिग्नल जाता है कि इस अकाउंट के ऊपर या कंटेंट के ऊपर एक रिपोर्ट स्ट्राइक आई है। Then instagram की टीम उस कंटेंट को एवेल्युएट करती है, चेक करती है, आइडेंटिफाई करती है कि क्या सच में इस कंटेंट ने कुछ ऐसा काम किया है जो कि instagram की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है। अगर वो पाया जाता है instagram community का उल्लंघन करते हुए तो उस instagram account के साथ क्या होता है, ये मैंने दो केसेस में बांटा है। बेसिकली अगर उसने कोई कंटेंट ऐसा अपलोड कर दिया है जो आपको पसंद नहीं आ रहा और आप चाहते हैं कि वो रिमूव हो जाए, इसमें शामिल हो सकते हैं Instagram story, post, reels, videos, spam, harassment या फिर कुछ और गलत चीज़ें। लेकिन अगर हम बात करें सेकंड केस की, सेकंड एक्शन तब लिया जाता है जब किसी अकाउंट की हरकतें कुछ ज़्यादा ही बुरी हो जाती हैं, जब बार बार वही सेम चीज़ें दोहराई जाएं किसी instagram के अकाउंट के ऊपर एंड लोग रिपोर्ट करें बार बार, then instagram की टीम उस अकाउंट को परमानेंटली बैन भी कर सकती है या फिर टर्मिनेट भी कर सकती है कुछ दिनों के लिए। ये एक्शन इसलिए लिया जाता है ताकि instagram के ऊपर एक पॉजिटिव एंड सुरक्षित माहौल बना रहे। अब बात करते हैं हमारी समस्याओं की। आपने किसी एक पर्सन को रिपोर्ट किया है, अब आप चाहते हो कि उसका instagram account बैन हो जाए या टर्मिनेट किया जाए, लेकिन एक बात आपको यहाँ पे समझनी होगी, अगर उसके अकाउंट के ऊपर कोई ऑफेंसिव या फिर कुछ ऐसा पोस्ट हुआ है जो कि instagram की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है, तब आप उम्मीद रख सकते हो कि instagram इस अकाउंट को रिमूव कर देगा। लेकिन अगर आप किसी के अकाउंट के ऊपर या कंटेंट के ऊपर बिना रीज़न के रिपोर्ट मार रहे हो तो इसका उसके अकाउंट के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उसने कोई भी ऐसा काम नहीं किया है जिससे instagram उसके अकाउंट को बैन करे या परमानेंटली रिमूव करे या फिर उसके कंटेंट को रिमूव करे। instagram की टीम का जो एक्शन है वो डिपेंड करेगा उसकी हरकतों के ऊपर। I hope आप समझ गए होंगे। वीडियो अगर हेल्पफुल थी तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay bye.